नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं A1NEWS Bihar. आज है 16 जुलाई। चलिए फटाफट जानते हैं बिहार के हर जिलों की बड़ी खबरों को। पहली खबर, सिवान में स्वास्थ्य विभाग के औषधि विभाग द्वारा शुक्रवार को पचरुखी प्रखंड के उखई बाजार में छापेमारी कर रही एक बिना लाइसेंस की चल रही दवा दुकान से करीब बीस हजार रुपए मूल्य से अधिक की दवा को जब्त किया गया। सहायक औषधि नियंत्रण विजय कुमार ने बताया कि जिला प्रशासन को पचरुखी प्रखंड के उखई बाजार में एक बिना लाइसेंस की दवा दुकान चलने की शिकायत मिली थी। उन्होंने बताया कि सूचना मिलने पर पचरुखी प्रखंड के प्रखंड विकास पदाधिकारी रविरंजन तिवारी मजिस्ट्रेट के नेतृत्व में औषधि निरीक्षण निरीक्षक शैलेंद्र नारायण एवं हरि साहनी द्वारा सराय ओपी थाने की मदद से पचरुखी प्रखंड के उखई बाजार स्थित अंकित मेडिकल में छापेमारी की गई। उन्होंने बताया कि छापेमारी के दौरान दवा की दुकान बंद थी, लेकिन मजिस्ट्रेट की उपस्थिति में दुकान का ताला तोड़कर दुकान में रखे करीब बीस हजार रुपए मूल्य की दवा जब्त की गई। उन्होंने बताया कि दुकान का मालिक ओम प्रकाश शाह झोला छाप डॉक्टर भी है। वो उस दुकान में दवा बेचने का साथ साथ मरीजों का इलाज भी करता था। सहायक औषधि नियंत्रण विजय कुमार द्वारा बताया गया कि औषधि विभाग का सिवान एक औषधि निरीक्षक नहीं होने के कारण लगभग दो सालों से पद खाली है, जिसके कारण उसे क्षेत्र में रूटीन जांच नहीं हो पाती है। शिकायत मिलने पर टीम का गठन कर जांच कराया जाता है। अगली खबर, बिहार के आरा में बीएड की परीक्षा में बड़े पैमाने पर नकल और कदाचार का भांडाफोड़ हुआ है। जिले के एचडी जैन कॉलेज में आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय की ओर से ली जा रही है बीएड सेकेंड वर्ष की परीक्षा नकल की जा रही थी। सूचना पर जिला प्रशासन ने शुक्रवार को औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण करने आई टीम दंग रह गई। डीएम ने जब परीक्षा हॉल का जायजा लिया तो पता चला कि सभी परीक्षार्थियों के पास मोबाइल और गेस पेपर मौजूद थे। डीएम ने राजकुमार कुल इक्यासी विद्यार्थियों के पास से मोबाइल और अन्य के पास से गेस पेपर बरामद किया। सभी परीक्षार्थियों का मोबाइल भी जब्त कर लिया गया है। मौके पर डीएम, एसडीओ लाल ज्योति नाथ सहदेव सहित अन्य अधिकारी मौजूद थे। अगली खबर, बिहार में सावन की पहली सोमवारी से एक बार फिर भारी बारिश का दौर शुरू होने वाला है। मानसून के कमजोर पड़ने से अधिकतर जिलों में सामान्य से कम बारिश हुई है। इससे किसानों के चेहरे मुरझाए हुए हैं और आमजन गर, गर्मी एवं उमस से परेशान है। अब मौसम विभाग ने 18 जुलाई से सूबे में भारी बारिश और वज्रपात का दौर शुरू होने का अलर्ट जारी किया है। हाल ही में शुरू हुए श्रावण मास का पहला सोमवार अठारह जुलाई को पड़ रहा है। हिंदू मान्यताओं से में इस दिन का खासा महत्व है। इस दिन शिव भक्त बाबा भोलेनाथ का जलाभिषेक करते हैं। सावन की पहली सोमवारी से सूखे पड़े बिहार में एक बार फिर बादल बरसने का सिलसिला शुरू हो जाएगा। भारत मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक सोमवार से बिहार समेत यूपी, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल और पूर्वोत्तर में मानसून संबंधित गतिविधियां बढ़ेगी। अगले हफ्ते पांच दिनों तक बिहार के कई जिलों में भारी बारिश और वज्रपात के आसार है।
अगली खबर, बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने सहायक उर्दू अनुवादक भर्ती में मुख्य परीक्षा के बाद योग्य पाए गए अभ्यर्थियों की काउंसलिंग का शेड्यूल जारी कर दिया है। बीएसएससी की ओर से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार बीएसएससी मुख्य परीक्षा के बाद तेरह सौ चौहत्तर अभ्यर्थी को योग्य पाया गया। इन अभ्यर्थियों की सूची इन अभ्यर्थियों की सूची आयोग की website B S S C dot Bihar dot government dot in पर छह सात दो हज़ार बाईस को जारी कर दी जा चुकी है। इस सूची में जिन अभ्यर्थियों के रोल नंबर अंकित है उनकी काउंसलिंग 26 जुलाई 2022 से 6 अगस्त 2022 तक आयोग कार्यालय में आयोजित की जाएगी। इन अभ्यर्थियों की सूची आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध है। आयोग ने कहा है कि अभ्यर्थियों को निर्देश है कि इस संबंध में सात जुलाई को जारी सूचना को ध्यान से पढ़ ले। इस नोटिफिकेशन में दिए गए दिशा निर्देश को ठीक से पढ़कर उनका पालन करते हुए निर्धारित तिथि में आयोग कार्यालय में उपस्थित होना सुनिश्चित करें। आपको बता दें कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने नवंबर 2019 में विभिन्न पदों पर कुल 1505 रिक्तियां निकाली थी। इसके तहत राज्य भाषा सहायक उर्दू अनुवादक और सहायक उर्दू अनुवादक के पद भरे जाने के हैं। ये सभी भर्तियां मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग के अंतर्गत की जा रही है। अगली खबर, भागलपुर के सुल्तानगंज में बिहार झारखंड के विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेला का उद्घाटन हो गया है। इस बीच सुल्तानगंज का नाम बदलकर बाबा अजगैबीनाथ धाम किया जाने की घोषणा की गई है। इसके लिए जल्द कवायद शुरू होगी। सुल्तानगंज में नमामि गंगे घाट पर श्रावणी मेला के उद्घाटन के बाद सूबे के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद ने इसकी घोषणा की। सुल्तानगंज स्थित गंगा से जल भरकर श्रद्धालु कांवड़ यात्रा करके देवघर में बाबा वैद्यनाथ का जलाभिषेक करते हैं। उन्होंने कहा कि इसके लिए प्रस्ताव सामान्य प्रशासन विभाग को भेजा जाएगा। नामांकन को लेकर सर्वानुमति बनाने के प्रयास किया जाएगा। गुरुवार को उद्घाटन समारोह के दौरान स्थानीय विधायक सहित कई वक्ताओं ने सुल्तानगंज का नाम बदलने की मांग की, जिस पर डिप्टी सीएम ने पहले करने का आश्वासन दिया। डिप्टी सीएम ने कहा कि श्रावणी मेला के लिए सुल्तानगंज और पूरे कांवड़िया पथ में अच्छी व्यवस्था की गई है। सुल्तानगंज में नमामि गंगे योजना से तीस दशमलव सात एक करोड़ की लागत से रिवर फ्रंट बनाया गया है। इसकी लंबाई 125 मीटर है। इसके अलावा गंगा घाट पर लकड़ी के चार शवदाह गृह, चेंजिंग रूम, शौचालय आदि की व्यवस्था की गई है। इसी तरह सीढ़ी घाट को भी बनाने की योजना है। मौके पर राज्य के पथ निर्माण मंत्री नितिन नबीन ने कहा कि सुल्तानगंज में ओवरब्रिज से जोड़ने के लिए एक पुल का निर्माण किया जाएगा। वहीं बांका के प्रवेश द्वार धौड़ी गेट पर भी मेले का उद्घाटन हुआ है। सुल्तानगंज स्थित गंगा से जल भरकर श्रद्धालु कांवड़ यात्रा करके देवघर में बाबा वैद्यनाथ का जला अभिषेक करते हैं।